ओम श्यान्ति योग युक्त जीवन स्वयम को भी बहुत प्रिये लगता है और योगी आत्माएं भगवान के तुमानों नैनों में वसे रहते हैं संसार को भी प्रकर्ति को भी योगी युक्त आत्माओं की बहुत बहुत जवरत है जो योगी बन जाते हैं वो वास्तों में सर उप्राप्तियों की अधिकारी बन जाते हैं योगी ही सच्चे मन से महसूस करता है कि भगवान मेरा है वो उस पर प्यार और अधिकार की संपूर्ण फीलिंग करता है तो आओ हम सब योगी बने क्योंकि आने वाला समय योगियों का होगा योग युकतात्माएं ही अपने सर्व खजाने देकर द्रश्टी डालकर दूसरों का कल्यान करेंगी तो याद रखेंगे एंकार से हमारा कोई नाता नहीं है क्योंकि योगी और अभीमान दोनों साथ साथ नहीं चलते जहाँ अभीमान है वहाँ योग तूट जाता है और जहाँ स्रेश्ट योग होगा महाँ अभीमान की रियलाइजेशन भी अवश होगी अगर कोई बहुत अच्छा योग भी करता हो लेकिन उसे अपने अभीमान की पकड़ ही न हो तो उसका योग यथार्थ कभी नहीं माना जाएगा हम स्वयम को स्वमान में इस्थित करते चलें और अभीमान से मुक्त होते चलें याद रखेंगे जितना जाद हमारा स्वमान बढ़ेगा उतना ही अभीमान और एंकार घटता जाएगा एंकारी व्यक्ति दूसरों को सम्मान नहीं देता लेकिन स्वमान धारी व्यक्ति न केवल दूसरों को सम्मान देता है लेकिन उन्हें स्वमान की उची नजर से भी देखता है स्वमान हमारे जीवन को बहुत महान बना देता है और जहां एंकार है वहां व्यक्ति चाहे कितना भी बड़ा हो जाए उसमें कितने भी योगिताएं हों लेकिन उसका प्रभाव लोगों पर बहुत गहराई तक नहीं पहुचता हमें सेवाई भी खड़नी हैं हमें लोगों के संपर्क में भी आना है हमें उन्हें गुड वाइब्रेशंस भी देने हैं इसलिए हम निरहंकारी बने एंकार हमारी सेवाउं के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा है क्योंकि एंकार में आकर ही आत्में टकराव में आती हैं और जहां सेवाउं में टकराव होता है वहां तो सफलता का प्रस नहीं नहीं उठता वहां तो vibration सी बहुत अश्यान्त हो जाते हैं और लोग तो हमारे पास श्यान्ती की अनुभूती के लिए आते हैं लोग तो हमारे पास प्रेम पाने आते हैं यदि हम एंकार के मद में चूर होंगे तो हमसे लोग क्या पाएंगे एंकारी व्यक्ति थो खुद ही खाली होता है और एक बात आज हमें विशेश रूप से स्वयम में चेक करनी है एंकार का एक बड़ा सुक्सम स्वरूप मैं राइट हूँ इस बात को जरा ठीक करें हमेशा मैं ही राइट नहीं होता दो व्यक्ति जब आपस में जगड़ते हैं दोनों ये समझते हैं हम राइट हैं वर वास्तों में दोनों ही गलत होते हैं जो राइट है जो सही है जो सत्य है उसे स्यान्त होना चाहिए और स्यान्ति का प्रभाव अपनी राइट बात के साथ जोड लेना चाहिए यदि श्यान्ती, सेंसीलता भी हमारी सत्य बात के साथ जोड जाएगी तो हमारी सत्य बात दूसरों को अवश्य स्विकारिय हो जाएगी लेकिन मैं राइट हूँ, ये सोच सोच कर राइट होते भी यदि अभिमान आ गया यदि लडाई जगडा हो गया, यदि स्थिती बिगाड ली तो उस सत्य बात का प्रभाव नस्ठ हो जाएगा तो आज हम सारा दिन एंकार पे ध्यान देंगे कहां कहां हमारे अंदर मैं पनाता इसको चेक करेंगे और इस स्वमान का अभियास करेंगे मैं एक महान आत्मा हूँ, स्वयम भगवान की नजर मुझ पर पड़ी है उसने करोडों में से मुझे चुना है मेरी चमक संसार की सभी आत्माओं से जद है मेरे प्रकास से संसार का अंदकार दूर हो रहा है और साथ-साथ बाबा का वर्दानी हाथ मेरे सिर पर है बहुत गुड फिलिंग करेंगे अपने हाथ, बाबा के हाथ को अपने सिर पर पाएंगे अपने हाथ में बाबा का हाथ देखेंगे और देखें आज की सुन्दर अनुभूतियां ओम्चान